सब्सक्राइब करें इस से पहले जो हम लोग ने पार पड़ा था वो पार्ट एट था जिसमें हम लोग ने मैंटर्ज ओफ प्रिप्रेशन ऑफ हेलो इलकेंज पड़े थे अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो टाइप करिए केमिस्ट्री का सागर मैथर्ज और प्रिपरेशन ऑफ हेलो इलकेंज और यू विल गिट दा टॉपिक आईए आज हम लोग बात करेंगे बोरोडीन हून स्टिकर रियक्शन और विनबॉम सिमोनिनी रियक्शन तो भेसिकली बच्चों ये लास्ट मेथर्ड हैं तू प्रिपेर दी हैलो इलकें लास्ट मैकल्ड गइन तो फाइनली इस लास्ट मैथर्ड को कहते हैं Preparation of Halo Alkanes, Preparation of Halo Alkanes from Silver Salt of Fatty Acids, From Silver Salt of Fatty Acids, Silver Salt of Fatty Acid का क्या मतलब होता है, कि जब आप किसी Acid में, जैसे R-C-O-O-H, उसमें अगर आप Ag को डाल दें, तो आपको reaction मिलेगी, आपको जो product मिलेगी, वो R-C-O-O-A-G मिलेगी, This is the Silver Salt of Fatty Acid, हमारा ये main reactant रहेगा, और इससे बेटा हम बनाने वाले हैं Halo Alkanes, तो basically this method is known as Borodine-Hunds-Dicker reaction, तो सबसे पहले हमको एक general reaction पढ़नी है, एक normal reaction पढ़नी है, जो हम exam में अगर पूछा जाए, तो direct दे दे, इसकी mechanism आपके boards में पूछी-उची नहीं जाती है, लेकिन मैं आपको mechanism बताऊंगा, don't worry about it, तो ये रही इसकी बेटा general reaction, कि आप एक तरफ Silver Salt of Fatty Acid लेते हैं, उसकी reaction आप BR2 या CL2 से करा सकते हैं, हाना, I2 से नहीं करा सकते हैं, I2 से limitation आजाता है, जिसको हम बोलते हैं, bin bomb Simonini reaction अभी आने वाला है, तो यहाँ पर आप क्या ले सकते हैं, मान लिया जैसे हमने BR2 ले लिया, in the presence of carbon tetra chloride as a solvent, CCL4, और थोड़ी सी दे दी हमने सी heat, अब आपको जो product मिलेगा, वो मिलेगा, RBR, प्लस CO2, प्लस AGBR, this is the general reaction for the Borodine-Hunziger reaction, अब इसको याद करने का तरीका कैसे रहीगा, आईए देखते हैं, एक तरफ यहाँ पे दो BR हैं, याद करने का तरीका बता रहा हूँ, अब आप क्या याद रखोगे, कि AGBR यहाँ से निकल जाएगा, RBR, यहाँ से निकल जाएगा, बच्चे का क्या CO2, वो भी अलग गैस के रूपे निकल जाएगी, सिंपल है, सिंपल है ना, अब इसकी मेकैनिजम की बात कर लेते हैं, मेकैनिजम से पहले एक छोटा सा एक्जैम्बल की बात कर लेते हैं, आप इसको नोट प्रीज साथ-साथ करते रहिएगा, हम लोग क्या करते हैं अब यहाँ पर एक छूटा सा एक्जामपल ले लेते हैं फिर उसी एक्जामपल को लेकर हम आपको मेकैनिजम समझा देंगे let's say यहाँ पर R कुछ भी ले सकते हो this R can be CH3, this R can be C2H5, this R can be Phenyl, Benzene Ring भी ले सकते हैं आप कुछ भी ले सकते हैं यानि कि आप हैलो अरीन भी बना सकते हैं यूजिंग बोरोडीन हुंस्रिकर रियक्शन और आप हैलो अलकेन भी बना सकते हैं यूजिंग बोरोडीन हुंस्रिकर रियक्शन and most probably कौन सा बेटा, BR2 या CL2, I2 नहीं लेंगे तो यहाँ पर जो रियक्शन आएगी, वो आएगी CH3, COO, A, G plus BR2 in the presence of CCL4 and heat एक कार्बन एटम लेस करने के काम आ जाती है यह रियक्शन क्योंकि देखो, यह आपने जो भी लिया, एथ लिया, एथ और जो मिल रहा है आपको, वो मिलेगा क्या? मैथ क्योंकि यहाँ से यह CO2 molecule निकलने वाला है एक BR, AG के साथ जाएगा, एक BR, CH3 के साथ जाएगा तो क्या बन जाएगा? CH3 BR plus CO2 plus AG BR सच-सच बताना, मुझे नहीं लगता कि यह रियक्शन पढ़ने के बाद आपके दिमाग में यह घुसी ना हो घुस चुकी होगी, बहुत अच्छी दिकर से ड्रिल हो चुकी होगी अब इसी तरह मैं आपको इसकी मेकैनिसम भी समझा देता हूँ तो बच्चों इसको नोट कर लो ब्रेध्यान से समझेगा कि क्या होगा? बहुत असान है अब आप मेरे को यह बता हो कि जब BR2 इसके साथ रियाक करेगा तो O और AG में AG पर पार्शल पॉस्टिव लिख सकता हूँ और O पर पार्शल नेगटिव लिख सकता हूँ क्योंकि इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रो नेगटिव डिफरेंस है AG मैटल है अक्सीजन इलेक्ट्रो नेगटिव एलेमेंट है इसलिए यहाँ पर पॉस्टिव और यहाँ पर नेगटिव जब BR2 मॉल्क्यूल इसके पास एप्रोच करेगा तो इसके पार्शल पॉस्टिव की वज़ा से BR-BR पे डाइपोल इंडीूस्ड हो जाएंगे पोल आरिटीज इंडीूस्ड हो जाएंगी तो वह वाला end वह वाला ब्रोमीन जो आपके पार्शल पॉस्टिव AG के साथ टकराएगा वह वाला end आपका पार्शल नेगटिव और दूसरा वाला end आपका partial positive हो जाएगा this is the first thing which you need to remember then what happened A, G, B, R यहां से निकल जाएगा और बचेगा क्या CH3 CO, O, B, R plus A, G, B, R अब यह वाला जो compound है यह highly unstable compound है the reason being bromine अपने में राजा है oxygen अपने में राजा है bromine भी highly electronegative है oxygen भी highly electronegative है तो इन दोनों की electronegativity इतनी आसपास बराबर होती है कि ना वो electron density देना चाहता है ना वो electron density देना चाहता है तो जो यह हमने CCL4 as a solvent के तोर पे use किया था अब इसका यहां पर काम आएगा क्योंकि जब CCL4 आता है या non polar solvent आता है तो basically it helps to give the free radicals in the solution तो CCL4 की presence में यहां पर आप कह सकते हो कि homolytic fusion होगा जिसकी वज़ा से bromine का यह electron इसकी तरफ oxygen का यह electron इसकी तरफ चला जाएगा ऐसा चलते हुए आपको एक चीज मिलेगी जिसका नाम CH3COO free radical प्लस BR free radical यह मिलेगा अब आप जानते हो कि यह और यह दोनों highly unstable है तो यहां से यह अपने आपको stable करने की कोशिश करेगा और यह अपने आपको stable करने की कोशिश करेगा लेकिन कैसे how तो बच्चों होगा क्या CH3COO2 में से CO2 निकल जाएगा देखो यह कार्बन यह कार्बन आपस में homolytic fusion कर सकते हैं कार्बन कार्बन बॉंड है तो यह बॉंड जब तूटेगा तो इस पर एक free radical इस पर एक free radical आ जाएगा यह dot यह dot यह दोनो electron मिलकर CO2 बना लेंगे इसमें कोई दिक्कत नहीं न यह electron यह electron आपस में मिलकर double bond बना लेगा फिर बचे का क्या CH3.br तो यह दोनों आपस में मिल जाएंगे और CH3br बना लेंगे तो बस सबका घर बसना चाहिए सबको stable होना चाहिए कोई दिक्कत की बात थोड़ी ना है तो आपको एक product यह मिलता है CH3br दूसरा product यह मिलता है AGbr तीसरा product यह मिलता है CO2 gas बोलो simple और विल्कुल to the point बात मैंने करी है अब मैं बात करना चाहता हूँ borodine hunts dicker की limitation की तो इसको note कर लीजिएगा आप पहले आपने देखा कि किस तरह से silver salt of fatty acid हमको अपना desired hyaloylcane देता है लेकिन वो जो desired hyaloylcane है वो chloro या bromo के रूब में ही पाया जा सकता है F2 का case तो मैं आपको पहले सी discuss कर चुका हूँ highly exothermic होता है उसके लिए Swartz reaction यूज होती है और अभी भी अगर आपने Swartz reaction नहीं देखिए तो प्लीज जा कर देख लीजेगा next बात आती है आयोडीन को लेकर आयोडीन में ऐसा क्या लोचा है या आयोडीन को लेकर ऐसी क्या खलबली है तो बच्चों let me introduce you the limitation of the borodine हुंश्री कर रियक्शन which gives leads to binbong simonini reaction कितना cute सा नाम है मतब़ ऐसा आप ऐसे जपानी नाम बोल रहे हैं simonini तो binbong simonini reaction क्या कहती है वो ये कहती है कि अगर आप silver salt of fatty acid ले रहे है उसके reaction I2 और CCL4 के presence में करा रहे है तो आपको alkyl iodide मिलना चाहिए था borodine hosdicker के concept के साब से लेकिन आपको मिलता क्या है R COOR plus CO2 plus AGI बस एक difference है कि यहाँ पर two moles of silver fatty acids का यूज होगा two moles of silver salt of fatty acid यूज होगा तभी Easter मिलना मुम्किन हो पाएगा so what is the limitation of borodine hosdicker reaction is binbomb simonini reaction and what is that that while preparing the iodoyalcane from the silver salt of fatty acid you will get the Easter and why is it so आई ये इसको भी discuss करते है देखिए हुआ क्या था पिछली वाली mechanism में जो अभी आपने लिखी है कि BR2 जैसे अप्रोच हुआ था वैसे I2 भी अप्रोच होगा जैसे उसके पास polarities induced हो गई थी AG के करीब आने पर उसी तरह iodine में भी हो जाएंगी जिसकी वज़ा से AGI अलग हो जाएगा और आपको मिलेगा RCOOAG नहीं स्वारी RCOOI प्लस AGI इसके बाद के कहाने भी सेम रहेगी कि CCL4K presence पे यहाँ पे free radicals होंगे क्योंकि दो नो अच्छे खासे electro negative elements है तो यहाँ पर आपको RCOO free radical मिलेगा I.free radical अलग से मिलेगा फिर से सेम कहानी रहेगी कि यहाँ पे आपको R. मिलेगा CO2 अलग हो जाएगा I.thi यह I. और यह R. free radical आपस में मिलकर R.I. बना लेगे यह क्या सरे तो wave group बना दिया आपने अभी आपने का कि इस्टर मिलेगा आप R.I. बना कर बैठे है सेम mechanism के थू जी यहाँ पर देखिए दो moles है और होता क्या है यह बात मैंने आपको nature of CX bond में बताई थी कि CF, CCL, CBR, CI जब हम down the group जाते तो bond lane बढ़ती है क्योंकि atomic size बढ़ता है तो CI को तोड़ना बहुत असान होता है तुरंट तूट जाता है highly reactive होता है तो R.I. यहाँ पर बहुत जल्दी तूट जाएगा और हम क्या ले रहे हैं दूसरा mole ले रहे हैं यानि कि when the second mole has been taken rcoo. इस R.I. पे react करेगा क्योंकि हम दो mole ले रहे हैं तो दूसरा mole हमने अब use पे ले आए तो यहाँ पर जो यह चीज मिली थी एक बार हमने फिर से बना ली और यह चीज अब इस R.I. पे react करेगी जिसकी वज़ा से इसका bond तूटेगा r. अलग, i. अलग अब सोच रहों कि R.I. में होमोलिटिक फिजन क्यों हुआ है क्योंकि बिटा हमने non-polar solvent CCL4 को introduce किया हुआ है which will helps to initiate the reaction in the free radical manner तो यह O. इस R. के साथ मिलकर बना देगा R, C, O, O, R plus i. फिर से बच जाएगा तो यह रहा आपका main thing Easter लेकिन Easter तभी possible है जब दो मोल लेंगे तो बिन बॉम सिमोनी नी reaction I hope आपको समझ में आगी होगी which gives you Easter not R.I. R.I. तम मुमकिन होता R.I. तम मुमकिन होता जब यह एक मोल होता clear होगी बात? समझ में आए लेकिन वो मुमकिन नहीं है हम लोग दो मोल लेंगे क्योंकि R.I. जो बनेगा वो highly unstable बनेगा वो reactive इतना ज़्यादा होता है कि वो तूटने की कोशिश करेगा ही करेगा इसलिए Easter का बनना लाजमी है और यह जो होती है यह सब possible mechanisms होती है ठीक है? किसी और बुक में आप किसी और method से भी देख सकते है तो इसका यह मतलब नहीं कि यह गलत है या वो गलत है दोनों सही है इसलिए पॉसिवल वेटो एक्स्प्लीन दी mechanism of the particular reaction ठीक है? I hope आपको बोरोडीन और भी मॉम्सी मुनिनी दोनों समझ में आगी है तो stay tuned to chemistry का सागवा सागवा जाती है for further videos and let me tell you the methods of preparation of heliolkines has been finished over here and in the next video we will be proceeding towards the chemical properties of heliolkines in which we are going to study the nucleophilic substitution reactions as the first topic SN2 versus SN1 SN2, SN1, nucleophilicity basicity उसके solvents का जितना भी nature वेचर है सब पढ़ेंगे एकदम detail में बाई बाई